हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है सब अच्छे से होंगे, खुश होंगे। फ्रेंड्स देखिए, आज हम बनाने जा रहे हैं भंडारे वाली आलू की सब्ज़ी और पूरी और साथ में ये हलवा। इसको आप फेस्टिवल में भी बना सकते हैं, जैसे कि आप करवा चौथ, अहोई अष्टमी, दीपावली। तो कैसे बनाते हैं ये हम दिखाते हैं आपको। तो चलते हैं फ्रेंड्स किचन की तरफ। तो फ्रेंड्स, जब सबसे पहले हमारे दिमाग में आता है कि हमें थाली तैयार करनी है फेस्टिवल के लिए, चाहे वो कुछ भी फेस्टिवल हो या भंडारे के लिए ही, तो हमारे माइंड में सबसे पहले आता है कुछ मीठा। तो मीठे में हम बनाते हैं हलवा। यहाँ मैंने बनाया है सूजी का हलवा, जो कि सभी के घरों में आसानी से तैयार हो जाता है और सामान भी बहुत आसानी से घर में ही मिल जाता है। तो हमने बनाया है हलवा, और फेस्टिवल में सूजी का हलवा ही चलता है मोस्टली, क्योंकि माता का भोग होता है सूजी का हलवा। तो ये देखिए तैयार हो गया है हमारा सूजी का हलवा, क्योंकि ये बहुत जल्दी भी बन जाता है और अच्छा भी लगता है सूजी का हलवा पूरी और सब्जी के साथ में। अब हम बनाते हैं जो दूसरी चीज़ हमारे माइंड में आती है, सब्ज़ी। तो मोस्टली आपने देखा होगा भंडारे में आपको आलू की सब्ज़ी मिलती है, जो कि पूरी के साथ में इसका बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन रहता है। और फेस्टिवल में भी हम लोग आलू की सब्ज़ी बनाना पसंद करते हैं। साथ में फिर आप कोई भी दूसरी सब्ज़ी रख सकते हैं, लेकिन आलू की सब्ज़ी के साथ पूरी का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा रहता है। मेरे घर में भी सबको बहुत पसंद है, तो इसलिए मैं बनाने जा रही हूँ आलू की सब्ज़ी भंडारे वाले स्टाइल में, जिसमें कि प्याज लहसुन का बिल्कुल भी यूज़ नहीं होगा। इसलिए ही ये festival special भी है और भंडारे में भी बिना प्याज लहसुन का ही खाना चलता है, आप सभी को पता होगा। अगर आप लोग भंडारे वाले बिल्कुल टेस्ट चाहते हैं तो सबसे पहले खड़े मसालों का यूज़ करें। घर के साबुत मसाले जो होते हैं या घर का पिसा हुआ गरम मसाला यूज़ करें, सबसे पहली बात। दूसरी बात, जो हमारा टमाटर का जो रेशो होता है, एक तो हमें देसी टमाटर का यूज़ करना चाहिए, पहाड़ी टमाटर का यूज़ नहीं करना चाहिए। एक किलो आलू में आपका ढाई सौ ग्राम टमाटर आराम से चला जाएगा, उसका यूज़ करना चाहिए। और हम प्याज लहसुन और इसका प्याज लहसुन का यूज़ नहीं करते हैं तो सब्जी का फ्लेवर बढ़ाने के लिए हमें कसूरी मेथी का भी इस्तेमाल इसमें करना होगा। तो ये जो ट्रिक है भंडारे वाली आलू की सब्ज़ी की, ये तीन चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। खड़े मसाले या गरम मसाला घर का पिसा हुआ, टमाटर और आलू का अच्छा सा कॉम्बिनेशन, और चाहिए इसमें कसूरी मेथी। ये तीन चीज़ अच्छे से होनी चाहिए, तब भी आपकी जो सब्ज़ी है अच्छी बन पाएगी, बिल्कुल भंडारे वाली।
तो चलिए सब्ज़ी हमारी तैयार है आलू की। अब हम करते हैं पूरियों की तैयारी। पूरियों का आटा मैंने पहले से ही गूँथा हुआ था। इसमें आप आटा गूँथते समय आप अजवाइन का अगर इस्तेमाल करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा डाइजेशन के लिए भी, लेकिन कुछ घरों में नमक और अजवाइन फेस्टिवल में नहीं चलता तो वो इसको अवॉइड भी कर सकते हैं। तो पूरियाँ के लिए हमने ये तैयारी हो गई है हमारी पूरियों की। पूरियाँ हमारी तैयार है बनके और बस अब हम लगाने जा रहे हैं थाली। फेस्टिवल की थाली है तो पूरियों के बगैर तो अधूरी है। आप सबको पता होगा कि हिंदू धर्म में जब भी फेस्टिवल का खाना बनता है तो पक्का खाना ही बनता है। पक्का खाने का मतलब आप समझते हैं, पक्का खाने का मतलब होता है जो कि तला हुआ खाना होता है। कच्चा खाना इसमें कुछ नहीं यूज़ होता। जैसे कि सब्जियां भी बनती हैं तो अच्छी तड़के वाली, मसाले वाली सब्जियां चलती हैं और रोटी नहीं बनती है फेस्टिवल में। तो हो गई है हमारी पूरियाँ तैयार। अब हम लगाने जा रहे हैं थाली।
तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी ये Festival Thali की वीडियो? ये Festival Thali मैंने स्पेशली आने वाले फेस्टिवल के हिसाब से बनाई है। जैसे कि अभी करवा चौथ का व्रत आने वाला है, अहोई अष्टमी का आने वाला है और आने वाला है हमारा दीपावली का त्यौहार, उसके बाद भैया दूज है। तो मैंने इजी से बहुत आसान वाली थाली तैयार की है। मैंने आलू की सब्ज़ी इसलिए बनाई है कि मेरे घर में सबको आलू की सब्ज़ी बहुत पसंद है पूरियों के साथ में। आप चाहें तो इसमें पनीर की सब्ज़ी, राजमा, छोले कुछ भी ऐड कर सकते हैं। आप दो सब्ज़ी, तीन सब्ज़ी भी रख सकते हैं थाली में। तो मैं बस आपसे यही कहना चाहूँगी कि अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है फ्रेंड्स तो मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, जिससे कि आपको मेरी वीडियो का बेनिफिट मिल सका, आगे सभी को मिल सके। तो बाय फ्रेंड्स, टेक केयर, बने रहिए मेरे साथ।